हेलो एवरीवन वेलकम बेक टो वर यूट्यूब चैनल सान व्लोग दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं वाई एच्छे होंगे देखी गाइज आज इस वीडियो में किलियर हो जाएंगी ठीक है उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नहीं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए अपने दोस्तों में भी शेयर करता हूं बताओ है ना तो चलिए वाखी तो आप लोगों को पताईए वाई आप सब्सक्राइब करना आपक सब्सक्राइब करते हैं बहुत दिनों से मतलब मैंने डाल रखा था जो चाचा है कागराबारा में वह अफिस्टेंड ग्रेड वन एचार की कोफ्ट पर ही है ठीक है तो उनसे ही मैंने पूछा उनकी अब इनोंने पूछा है मेरे मेंबर ही है जॉब डिस्क्रिप्शन करना आप खुद बोला फूरो मुझे कमेट करके जरूर नहीं कि मैं मैं मैंमर्स भाई सब आप लोगों का भी मैं मैं रिपलाई करता हूं जाके देख ले ना प्रीएस वीडियोस में और रिपलाई करता हूं मैं क्वी आप लोगों की उठाता हूं ठीक है जो तो आप से कुछ भी काम करवा सकते हैं जो वहाँ पर ऑफीश में बर्क होता है ठीक है क्या सटर्टे संडे ओफ होते हैं बाई साथ बहुत बढ़िया क्वेशन मतलब आप जॉब जाने से पहले छुट्टी मांग रहे हो यह बहुत बढ़िया यार 수 tak saош संडे ऑफ होते हैं कहां सिर्फ और सिर्फ बाइंश पोस्टंग फности है की सं बेवादर्ट काट हम na ऐच संडे यह थो कंफ defरांद के मैं पता डीके श देकिंद शनटवर दे की मुझे कंफर्म नहीं है बर्ट 2 सेकंड सेटर डे की छुट्टी रहती है, मतलब वहां पर तो सेकंड सेटर गे सेटर डे सेटर डे सेटर डे Kaos जो अधर की सेटर डे आफ रहता हैं वोर्त पता नहीं है फॉर्त की मुझे पता नहीं है प्रोडक्शन वाला काम नहीं है कोई बीदिध मतलब तो आप नहीं टेक्निशन हो नहीं मतलब नहीं प्लांट ऑपरेटर हो तो इसमें ओवर टाइम लगने के बहुत कम सांजर होते हैं माई माइनर मतलब एक परसंट या दो परसंट ही मान के चलो साल में एक दो मिल जाए तो वह बहुत है लेकिन ओफिश का वर्क रहता है बाई फिश्छ वर्क ट्रेनिंग कितने समय का होता है वह बहुत एच्छा approached с 9 and P 12 ग्रेट बल मैं कोई ट्रेनिप नहीं होता कोई ट्रेणिग नहीं होता डारेक्ट आप्की जोइनिंग होगी डारेक्ट आपको quarter मिल जाएगा ठीकय डारेक्ट आपको वन का प्रो इस in पीरियड म one year का provision period होता है, जिसमें आपको प्रोविजन प्रियूड़ि मिलती है, ठीक है, अब one year का provision period क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें यह होता है कि अगर आप को पसंन्द नहीं आए तो वो कभी भी आपको निकाल थे, यह चीज़ और लेटर, आमें लिखकर यह कहता है कि वन यह जो आपको प्रोविजन पीरड मिला है उसमें अगर आपने उसके रूल को फॉलो नहीं किया लाइक कुछ एक्स्ट्रा बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं जो मतलब अपने हेकड़ी दिखाएंगे या फिर कुछ भी एक्साइब जो अलग नेदर्में आगे कि यह वंदा ठीक नहीं है तो वह उन DRम कभी भी निकाल सकते हैं आप लोगों को ठीक एंक रिल फैक्ट ही है मैं सारी जानकारी लेकर तब ही आप लोगों को देता हं किइस होते हैं अगर होते हैं तो कैसे रहता है वह क्योर अवरौल प्रोसीज ओधो बबर आने की कोई जरूरत नहीं है थोड़ा बहुत उपर नीचे हो रहा है बहुत चल जाएगा आराम से क्या चल जाएगा बहुत इजी होता है वाइं मेडिकल क्या पोस्टिंग पर्मानेंट होती है या हम दूसरे एंपी से यूनिट में जा सकते हैं लग क्वेस्टिन भी लिकाल लिकाल के ला रहे हो तुम लोग जा सकते हैं आगे जाके अब ही जो पोस्टिंग होगी आपकी एंपी चीया ल है डू काटर यानि मुंबई में ही ठीक है उसके अलाबा अगर आपको ट्रांसफर लेना है ट्रांसफर लेना है तो भाई इतनी आसानी से ट्रांसफर आजकल नहीं होते बड़ ट्रांसफर हो जाता है जैसे आप नरोरा में कोई फिस्टेंट ग्रेड वन की पोफ्ट पर हैं और आप मुंबई में हैं आप मुंबई जाना चाह रहे हैं और कोई अगर है यहां पर नरोरा तो वह नरोरा जाना चाह रहे हैं मतलब आप नरोरा से तो भाई एक्षेंज हो जाता है ना और मैनुवली यूनियन के दुरू आप लोग ट्रांसफर भी ले सकते हैं ठीक है यूनियन के दुरू यूनियन के बारे में बहुत सारे लोगों को पता होगा एनपी सी याईल हाँ टोटल एलाउंज जोड़कर बेसिक वेपल अफ डिये में कितना इंक्रीज मेंट होता है बहुत बढ़िया परश्य हाँ तो देखिए हर साल आपकी जो है सभी की सेल्डी इंक्रीज होगी तीन पर्थेंट कितनी बेसिक की तीन पर्थेंट आपकी हर साल सब्सक्ति होगी और जो आपकी एवरीज सiल्डी है मंदब बहुत हर महिने साल डी आपकी इस्किल टेफ्ट के बहुत डाउट से हैं सभी को क्या MS वर्ड पर होगा टाइपिंग टेफ्ट या दूसरे किसी प्लेटफॉर्म पर कि वह लोग डेपाटमेंट वाले किस चीज़ पर आपका स्किल टेफ्ट कराते हैं लाइक टाइपिंग टेफ्ट होता है वह डिपेंड करता है वहां पर ठीक है किस चीज़ पर कराते हैं और प्लस इसमें एक इंटरव्यू भी होगा जिसमें कि आपको कंप्यूटर से तो इसमें क्या होता इसके टेफ्ट में जैसे कि आपका पहले वाद तो आपको कोई जैसे सेल्डी सिलिफ दे दी या फिर कुछ प्रिजेंटेशन दे दिया पेज दे दिया उसको आपको टाइप करवाएंगे MS वर्ड वगेरा पर पावर पॉइंट में इस तरीके से करवा है ना और उसी दिन डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन भी होता है कंप्यूटर प्रोफिशेंसी टेफ्ट में किस लेवल के शबाल रहते हैं हाँ बता दिया मैंने वर्कावर ओवर टाइम का क्या सीन है तो यह भी चीज मैंने बता दी और अगर आपको और कुछ जानना है तो आ आप लोगों को जो भी क्यारी सो ठीक है फिटेंट ग्रेड वन से रेलेड़ अज की इंफोर्मेशन आप लोगों को कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक कर दीजे मेरे टेलीग्राम ग्रूब में जोड़ जाए इंस्टाइग्राम पर फॉलो कर लिए चाहते हैं हमेशा के लिए तयारी करना चाहते हैं या कुछ भी एक्षवाऑिजर टो आग較 प्रूब ना चाहते हैं